बम्बों से मौत होती है, मेरी बॉडी के कितने टुकड़े होंगे। एक जाएगा छत्रपति शिवाजी महाराज के चरणों में, एक जाएगा उनके बच्चों के साहबजादों के चरणों में, एक जाएगा गुजरात की धरती पालीटाना के चरणों में। लिख के जाऊँगा। आज भगत सिंह को, को गाली दे रहे, आतंकवादी कहते जमीर मर गई, आज तिरंगे झंडे का अपमान मर कर दे, हमारी जमीर मर गई। पर हाँ, एक जमीर है, हमारे सरदार भाइयों को घरों से पकड़ के चेकिंग की जा रही है और उनको पकड़ के असम भेजा जाए। वाह भाई, अगर गलत है तो बोलो, पर तिरंगे झंडे का अपमान हुआ क्यों ना बोलो? भारत माता को गाली दी क्यों ना बोलो? ऐसी गाली दी भारत माता को मैंने कभी सुनी नहीं। एक वो भारत माँ जो मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, गिरजाघर को अपने आंचल में समा रखी है, उस भारत की तरफ आँख उठा के को देख ले। ये है सरदार, हिंदुस्तान का सरदार। लोगों ने बनाया मुझे सरदार, जो बार बार आपके बम गोलियाँ खाने के बाद भी कहता है आ जाओ, मेरी किडनी ले लो, मेरा लीवर ले लो, मेरी आँखें ले लो और जीते जी मेरा निकालो, मेरे हाथ भी ना ले, भगवान से पर आओ सरदार बताता हूं सरदार क्या होता है। मैं भी किसी मां का बेटा हूं, मैं भी उन बहादुर माँ बाप का बच्चा हूं। ये है सरदार। ये मैं नहीं कहता मेरे इंजेक्शन लगाओ और मेरी लीवर, किडनी और मेरी आँखें काट लो। मैं तो कहता हूं हे भगवान इतनी शक्ति देना, जीते जी निकालो।
नमस्कार, मैं अर्चना तिवारी आप सभी का स्वागत करती हूँ दराज धर्म पर। आज मैं वापस से BITTA जी के पास आई हूँ। बहरहाल कुछ नंबर है और एक कागज है मेरे पास। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि BITTA जी को लगातार चार नंबर से धमकी भरे फोन आए। कहा यह गया कि BITTA, क्योंकि तू देश की, देश में एकता की बात करता है, तो खालिस्तान की बात नहीं करता है, तो इसीलिए तुझे खत्म कर दिया जाएगा। BITTA जी को डराने की कोशिश जो है खालिस्तान समर्थित लोगों की तरफ से किया गया, लेकिन उन लोगों को ये भली भांति पता होना चाहिए कि BITTA जी ऐसे फोन कॉल से ना तो डरते हैं ना ही घबराते हैं। वो बेझिझक और बेधड़क अपनी बात को कहने के लिए जाने जाते हैं और शायद तभी हम जैसे जो पत्रकार हैं BITTA जी से मिलने के लिए, BITTA जी से बात करने के लिए, BITTA जी का इंटरव्यू लेने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि चार अलग-अलग नंबरों से फोन आया। तीन जो, अ, फोन नंबर थे वो भारत के ही थे और तीनों जो है वो लगातार एक ही, मतलब डेढ़ बजे के आसपास तीनों फोन आते हैं। एक आता है एक बज के सैंतीस मिनट पे, एक आता है एक बज के अड़तीस मिनट पे, एक आता है एक बज के उनचालीस मिनट पर और पच्चीस सेकंड, छियालीस सेकंड और सोलह सेकंड की कॉल आती है। और जो चौथा नंबर, जिस चौथे नंबर से फोन आता है वो इंटरनेशनल कॉल आता है। गोल्डी बरार का नाम दिया जाता है। कॉलर का नाम बताया जाता है कि मैं गोल्डी बरार बात कर रहा हूं, मैं BITTA तुझे खत्म कर दूँगा, क्योंकि तू देश की, हमारे, हमारे मतलब की बात नहीं करता, तू हमारे मतलब से अलग बात करता है।
तो इसलिए मैं अपनी बातों मैंने जितना बोलना था बोल दिया। मैं वापस आती हूँ BITTA जी के पास। और BITTA जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर।
वंदे मातरम।
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी, आप किसी से डरते नहीं हैं, ये बात मुझे मालूम है। और इतनी बार आप लोगों ने, आपने खालिस्तान के खिलाफ बोला है, खालिस्तान के से अलग होके बोला है। आज जब ये फोन कॉल्स आए हैं तो कैसा मन में थोड़ा डर लगा क्या कि गोल्डी बराड़ जिसने सिद्धू मूसेवाले को मारा?
पहले तो अरे पता नहीं कौन सा ये गोल्डी बराड़ है, क्या है, मुझे मालूम नहीं है।
हाँ।
ऐसे कई आए कई देखे। पहले तो इनको मैं जवाब देना चाहता हूं।
जी।
एक शाम चिरागों में सजा रखी है, शर्त लोगों ने हवाओं में लगा रखी है, अंजाम की भी हम परवाह नहीं करते, जान हमने हथेली पे उठा रखी है। पर इन आतंकवादियों को कह देना चाहता हूं, जब मेरा पैर उतरा था खून बहता था पर दर्द नहीं होती थी। पैर उतरने के बाद फिर गोलियां, मेरे जवान मुझे पकड़े हुए शहीद हो गए। वह एक ही नारा निकला था, बच गए भाई और वंदेमातरम, भारत माता की जय। और वही नारा था, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात वंदेमातरम। ना मेरा माँ है, ना मेरा पिता है, ना मेरे बच्चे हैं, ना मेरा परिवार है, मेरा कुछ नहीं है, मेरा एक ही है, मेरी भारत माँ। तेरा वैभव अमर रहे माँ, हम दिन चार रहे ना रहे। और उस भारत माता को तोड़ने की कोशिश करें, और वो तिरंगा झंडा हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों का यूके के अंदर उतार दिया जाता है।
मैं इस पे आने वाली थी BITTA सर। ये जो विदेश में किया जाता है, चाहे वो भगत सिंह को आतंकवादी बोलने की गतिविधि हो या फिर भारत माता को लेके एक बहुत गंदी गंदी बातें जो है लोगों की तरफ से की जाती हैं उन उस पे हो, या फिर हमारे तिरंगा को जब उतार करके खालिस्तान का झंडा जब ऊपर चढ़ाया जाता है, ये सब कैसे आप पे इफेक्ट करता है अगर आप ऐसे देखते हैं? और वो भी जो पगड़ी पहने हुए लोग हैं वो ये सब करते हुए, तो क्या मन अंदर से बिल्कुल रोता है क्या?
देखो जी, पहली बात तो एक याद रखो,
जी।
इस पगड़ी की पापी सिख गुनाहगार सिख की पहचान तब है जब गुरु तेग बहादुर जी हिंद की चादर, चांदनी चौक, लाल किला, जहां औरंगजेब जहां जुल्म किया था, जहां गुरु तेग बहादुर महाराज हिंद की चादर ने अपना शीश निछावर किया था, इस मातृभूमि के लिए, कौम के लिए और मजलूमों की रक्षा के लिए। ये वो भारत, ये वो भारत जिसको ये खालिस्तान बनाना चाहते, जहां गुरु गोबिंद सिंह जी उनका जन्म स्थान पटना बिहार के अंदर और आखिरी स्थान महाराष्ट्र के अंदर, और पांच प्यारे सजाए गए पूरे हिंदुस्तान से गुरु साहबानों ने सजाए। ये हमारी गुरु महाराज की मर्यादा से उल्ट चलने चाहिए। हिंदुस्तान हमारा, हमारे हिंदुस्तान में सब गुरु साहिबान, और जो इस चीज को नहीं मानता ना माने, मैं तो वो भारतीय हूं सरदार मैं हूँ पर पहले भारतीय हूँ, वो भारतीय जिस भारत के लिए, राष्ट्र के लिए हमारे गुरुओं ने कुर्बानी दी। या समझे ना समझे, अपन तो उस सोच पे चलने वाले। भारत है तो हम सब कुछ है। भारत, भारत माँ, क्या दुनिया में ऐसा को नाम देखा?
हम्म।
क्या इटली, क्या इंग्लैंड, क्या जर्मनी, क्या अमेरिका, क्या पाकिस्तान, क्या बांग्लादेश, जिसके आगे माँ लगता है? भारत माँ, हम कुछ किस्मत है। माँ, भारत माँ, जिसको ये गाली देते हैं विदेशों के अंदर, एक माँ जो बड़े बड़े योद्धों को, महाराणा प्रताप, शहीद आजम भगत सिंह, छत्रपति शिवाजी महाराज, जो ऐसे योद्धों को जन्म देती है अपने पेट से, एक वो भारत माँ जो मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, गिरजाघर को अपने आंचल में समा रखी है, उस भारत की तरफ आँख उठा के को देख ले।
हम्म।
हमारे जवान अपने कर्तव्य को सीमाओं की रक्षा के लिए पूरा करते रहेंगे। मौत का कफन बाँध के जाता है अपने बच्चों को, अपनी पत्नी को, सबको छोड़ करके जा रहा हूँ सीमाओं की रक्षा करते हुए।
हम्म।
और हम वर्दी के बगैर इतना भी ना कर सके कि अपनी भारत माता की रक्षा कर सके।
जी। बेटा सर एक बात बताइए, जब ऐसे थ्रेट कॉल्स आते हैं, ये शायद पहली बार आपको आया ये थ्रेट कॉल?
देखो पहली बार, देखो पहली बार मुझे उस वक्त कॉल आया था अमृतसर में 83 या 82 में, जब भिंडरावाला हरमंदर साहब में था, तो सामने मेरी हवेली है।
कॉल पहली बार आया। हाँ। अच्छा। हम्म।
हम्म? तो अंदर से मैसेज आया था 15 अगस्त आजादी के दिन, जब पत्रकार पूछते अरे इतने हमले हुए, पहला बम हमला कब हुआ? मैं कहता फक्र से, पहला बम आजादी के तिरंगे झंडे की रक्षा करते हुए अमृतसर में हुआ। जब खालिस्तान का इन लोगों ने ऐलान किया था खालिस्तान बनाएँगे, पुलिस स्टेशन में फोन करते हैं हरमंदर साहब से भिंडरावाले के लोग, BITTA अगर तिरंगा झंडा लहराएगा बम्बों से उड़ा दिया जाएगा। पुलिस वाले आते हैं, BITTA तिरंगा झंडा रास्ता बदलो। मैं कहा ये खालिस्तान का झंडा नहीं है, ये मेरे शहीद आजम भगत सिंह जलियांवाला बाग के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों का तिरंगा झंडा है। बचपन से लहराते थे, आज भी लहराएँगे, जितनी देर जीवन लहराते रहेंगे। और 5 बजे बम फेंकते। जिनको बताना चाहता हूं, आपने अच्छा किया सवाल किया, पुरानी याद आई। अगर उस वक्त जब ये अंदर से घड़े से पर्चियाँ निकालते थे, दिल्ली के अंदर, बॉम्बे के अंदर, जयपुर के अंदर, हरियाणा के अंदर, फलाने को शाम को मार दिया जाएगा और मार दिया जाता था, उस वक्त वो आजादी का तिरंगा झंडा जब सुबह बम चलाया, इसलिए चलाया कि मैं आजादी का दिन ना मना सकूँ, शहीदों को याद ना कर पाऊँ, आजादी का दिन मना सकूँ, पर इसको मार दें। पर मैंने बम खाने के बाद अपनी रिवॉल्वर के साथ, बचपना था, रिवॉल्वर के साथ पीछे भागा, कुछ लोगों को पूछ करके एकदम धुआंधार था सुबह, पर जब देखा उनकी हदूद में आया, वापस आया और 12 बजे जब तिरंगा झंडा लहराने लगा, फिर मेरे मंच पे चढ़े। मेरे जैसे लड़के थे, नौजवान थे, थोड़ी थोड़ी दाढ़ी थी उनकी, और चढ़े और पंपलेट पे के लिखा था खालिस्तान, और रिवॉल्वर उनके हाथ में थी, निकाली उन्होंने उसी वक्त पकड़ के जिंदाबाद नहीं बोल दिया, रिवॉल्वर पकड़ के नीचे फेंकी और फेंक दिया उस वक्त। इनको बता देना चाहता हूं, तिरंगा झंडा लहरा लिया। अरे आज तो वक्त बदल गया। मैं पूछना चाहता हूं खालिस्तानियों को, अगर हिंदुस्तान के अंदर किसी भी कोने के अंदर एक भी मेरा सिख भाई कह दे कि हमसे कोई नफरत करता है, मैं अपना गला काट के मैं चौराहे पे दे दूंगा। ये बहुत बड़ा एक मेरा सवाल है, दुख मुझे इस बात का है, अपने ही धर्म के जिम्मेदार लोगों से गुरुद्वारा साहब किस लिए, किस लिए लंगर लगाए जाते हैं, किस लिए अरदास की जाती है?
हम्म।
मानवता के लिए। गुरु नानक देव जी क्या कहते थे? मानस की जात सब एक ही पहचान को, सब हम जात एक हैं, भगवान है। वहां पे आप इतना भी नहीं कर सकते जब 26 जनवरी को तिरंगे झंडे का अपमान होता है, जब अमृतपाल जैसे लोग भूखे नंगे पाकिस्तान के इशारों पे कनाडा में बैठे हुए तिरंगे झंडे का यूके में बैठे हुए अपमान करने वालों के पीछे लग के कहता है मैं खालिस्तान बनाऊंगा। क्या अमृतपाल ने कभी सोचा, क्या खालिस्तानियों ने सोचा कि हिंदुस्तान में कोने कोने से हमारा सरदार भाई को कितनी इज्जत मिलती है? क्या सिख भाइयों का, जिम्मेदार सिख भाइयों का, धर्म के जो लीडर हैं, क्या उनका फर्ज नहीं बनता कि प्रेस को उसी वक्त बुलाएं, पूरी संगत इकट्ठी करें, चाहे लखनऊ हो, चाहे बॉम्बे हो, चाहे अहमदाबाद हो, और ऐलान करें हम ये खालिस्तानियों के खिलाफ हैं, हम देशद्रोहियों के खिलाफ हैं, इनके कारण ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, हरमंदर साहब का अपमान हुआ, इनके कारण छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, इनके कारण उन्नीस हजार हमारे हिंदू भाइयों को खत्म कर दिया गया ट्रेनों बसों से निकालकर, इनके कारण चौरासी के दंगे हमारे ऊपर हुए।
बिल्कुल कर।
हम किस मूवमेंट में शामिल थे? हम तो सुबह रोटी के लिए निकलते थे, रात को आ जाते थे। ये हिंदुस्तान के सरदार। तो फिर मेरा सिख भाई, मेरे धर्मगुरु हर गुरुद्वारा साहब के अंदर इकट्ठे होके इतना भी नहीं कह सकते, अगर आज भी जिस तरीके से तिरंगे झंडे का अपमान हुआ, भगत सिंह को आतंकवादी यूके में कह दिया गया कि भगत सिंह आतंकवादी था, यह हमारे गुरुओं का अपमान है, हमारे भारत का अपमान है।
जी।
क्यों गुरुद्वारा साहब के अंदर, वैसे भी तो समागम होते हैं, क्यों गुरुद्वारा साहब के अंदर इकट्ठे होकर किसी ने नहीं कहा ये केसरी निशान भी था उस तिरंगे झंडे के ऊपर, तो हम इन लोगों के खिलाफ हैं, हम निंदा करते हैं। एक के फोर्टी सेवन बम की तरह उन देश के दुश्मनों को जो विदेशों के अंदर, कनाडा के अंदर मंदिरों पे हमला करते हैं, जो तिरंगे झंडे का अपमान करते हैं, जो कनाडा के अंदर महात्मा की गांधी की मूर्ति का अपमान करते हैं, जो यूके के अंदर तिरंगे झंडे का वैसी को अपमान करते हैं, अगर ऐसा होता तो उनको ए के फोर्टी सेवन की तरह लगता, उनकी हिम्मत ना होती कि ऐसी हिंदुस्तान से कोई आवाज ही नहीं उठी। भगत सिंह को आतंकवादी कह दिया, कह दिया, तिरंगे झंडे का अपमान हो गया, हो गया। एक गुजराती भाई को कहा तुम्हें दो थप्पड़ मारूंगा मैं, और गुजरातियों को कह देना अगर अगली बार जंग हुई तेरी तेरी औकात क्या हो। कहने वाले लंगर खाना खा रहे, लंगर तेरे बाप का लंगर है, यह लंगर हमारे गुरु का लंगर है, यह लंगर हिंदू मुसलमान सिख ईसाई लंगर खाता है।
तो आप लंगर का एहसान बताते हो और मैं पता किया वो वो व्यक्ति गुजरात का अरबों खरबों पति पर गुरु महाराज के चरणों में सिर झुकाता है। क्या कभी कुछ सरदार को कितने सरदार देखे मंदिरों में जाते हुए सवाल पूछना चाहता हूँ। पर मेरा हिंदू वीर मंदिरों में गुरुद्वारों में रहता है सुबह उठ के गुरु नानक देव जी को नमस्कार करता है। ये ये हमारी एक इंसानियत रह गई चुप रहना भी गुनाह है। चुप रहना भी इस देश के साथ धोखा है। चुप रहना भी सिख कौम के गुरुओं के साथ धोखा है। हमारे गुरुओं ने राष्ट्र के लिए कुर्बानी दी हमारे गुरुओं ने मानवता के लिए कौम के लिए कुर्बानी दी। क्या हमारे गुरु सारे पंजाब के थे? मैं पूछना चाहता हूँ उनको। उन गुरु साहबानों के साथ धोखा है जबान को बंद रखना बस अंदर बंद कमरों में कहना हम खालिस्तानियों को ऐसे चलने वाला नहीं है सरदार साहब जितने जिम्मेदार मेरे सरदार साहब है जिम्मेदार याद रखना BITTA ने भी मौत का कफन बांधा है।
चलने वाला।
आपको भी मौत का कफन बाँध करके इकट्ठा होके कहना पड़ेगा ना पुलिस की ज़रूरत ना नरेंद्र मोदी की ना अमित शाह की ना किसी की ज़रूरत ना फौज की ज़रूरत ना सरकार की ज़रूरत। एटम बम का काम करेगी करके देखो आप। बुलाओ अरे हैं?
रिस्क लेगा कोई BITTA जी? रिस्क लेगा अगर जैसे आप कह रहे हैं कि मतलब निकले लोग और बिना मतलब किसी के सपोर्ट के रिस्क।
नहीं मुझे एक चीज़ मेरी मुझे एक चीज़ बताओ जी।
हम्म।
हम इस देश का नमक खाते हैं। हम देश में कमाई करते हैं हम देश में व्यापार करते हैं हमारी ट्रांसपोर्ट है हमारे व्यापार है क्या मज़े के लेने के लिए है? बताइए। सुभाष चंद्र बोस जी ने जब आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था जब यह कहा था कि हमारे पास हथियार लेने के लिए कुछ नहीं है पूरे हिंदुस्तान से सबसे ज़्यादा पंजाब से गहना सोना हार उनके आगे रख दिए थे हमें हिंदुस्तान हमें देश को आज़ादी चाहिए। हुआ?
जी जी।
हुआ ना? तो आज हमारी जमीर मर गई। आज भगत सिंह को, को गाली दे रहे आतंकवादी कह रहे जमीर मर गई। आज तिरंगे झंडे का अपमान मर कर दे हमारी जमीर मर गई। पर हाँ एक जमीर है। हमारे सरदार भाइयों को घरों से पकड़ के चेकिंग की जा रही है और उनको पकड़ के असम भेजा जाए। वाह भाई अगर गलत है तो बोलो पर तिरंगे झंडे का अपमान हुआ क्यों ना बोलो?
सही।
भारत माता को गाली दी क्यों ना बोलो? ऐसी गाली दी भारत माता को मैंने कभी सुनी नहीं। तो उसके ऊपर आप क्यों ना बोलो? रोटी पानी सब कुछ धंधा चलेगा व्यापार चलेंगे फैक्ट्रियाँ चलेंगी ट्रांसपोर्ट चलेगा हर चीज़ चलेगी पर भारत माता को को गाली देगा तिरंगे झंडे को को गाली देगा भगत सिंह को आतंकवादी कहेगा हम घरों में कहेंगे हम इनके खिलाफ हैं ऐसे चलने वाला नहीं ये देश के साथ धोखा है ये कौम के साथ धोखा है ये गुरु साहबानों के साथ धोखा है। अरे ज़िंदगी है कितनी? आज नहीं तो कल जाना है हर आदमी ने।
मुल्क के साथ गदारी मत करो। मुझे कहते हैं ना कोई कौम का गदार, मैं कहो एक बार नहीं लाख बार कहो। मैं तो गुरु महाराज की सोच पे मजलूमों की रक्षा की, मैंने किसी को गोली नहीं मारी, पर मैं फक्र से कहता हूं हिंदुस्तान नहीं दुनिया में बैठा हुआ सच्चा हिंदुस्तानी मेरे काफिले में ना चले, वो समझेगा ये हिंदुस्तान का गदार नहीं है, उसकी दुआएं मेरे सिर के ऊपर है। मेरा जब काफिला मौत का चलेगा जरूर प्रे करेंगे।
आंखें खोलने वाली बात कही है। जितने भी लोग देखेंगे कहीं ना कहीं आप नोटिस करिएगा और ये भी सोचिएगा कि आप पिछले दिनों बहुत सारा वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें भारत माता के झंडे का अपमान हो रहा था, भगत सिंह को गालियां दी जा रही थी, उनको आतंकवादी बोला जा रहा था और तमाम ऐसी बातें बोली जा रही थी जो मैं शायद बोल भी नहीं सकती हूँ। और कितने लोगों ने उस चीज़ का विरोध किया था, आप ये भी जा कर के ज़रूर देखिएगा। अच्छा बेटा जी, आपको क्या ऐसा, ऐसा लगता है कि आप देश के लिए बोलते हैं, आप, आप हमेशा मतलब एकता में बात करते हैं, तो इन सबको देख करके ये लोग आपको डराने की, धमकाने की, कहीं ना कहीं प्रयास करने का ये सब प्रयास कर, मतलब प्रयास कर रहे हैं?
अब देखो जब जिस देखो मेरी बात सुनो, क्या होगा, दुनिया से चले जाऊंगा ना, वैसी जिंदगी बोनस है।
और ये सफल हो जाएंगे क्या प्रयास में? हम्म। डरता है, डरता है बेटा।
नहीं, हाँ चले जाऊंगा ना तो कोई बात नहीं, फिर क्या हुआ, जीवन तो बोनस है, सब कुछ देख लिया।
हम्म। जी।
अब देश को संभालने वाले योद्धे हैं ना। मैं फिर कहूं, अगर नरेंद्र मोदी, अमित शाह, अजीत डोभाल वर्गे योद्धे ना होते, ये बीजेपी का नहीं हूं मैं, एक मैं इंसानों की बात है, अगर योगी जैसे योगी ना होते तो शायद मैं मरने की कभी ना सोचता।
हम्म।
मैं सोचता मैं जीऊंगा, इस देश के लिए जीऊंगा, वो जो शहीद हो चुके उनकी पत्नी, उनके बच्चों के लिए जीऊंगा। आज मुझे जाने में कोई फर्क नहीं है, जाना है। वो कहते हैं ना, मैं हाथ की लकीरें देखने वाले ने मेरी झोली खुशियों से भर दी। उसने कहा तुम्हें मौत नहीं तिरंगे झंडे की चाहत मारेगी। ये क्या जीवन है, क्या देखो क्या है। मैंने अपने साथ कईयों को देखा, कई देखते हैं जाते जाते चले जाते, बम्बों से जाऊंगा तो फख्र तो होगा।
ये कॉल्स आती हैं तो मतलब ये कहिए कि आपका जीवन सफल हो गया कि चलो डरा तो रहा हूं मैं लोगों को, डर तो लग रहा है इन लोगों को कि जब तक मैं जिंदा हूं नहीं हो सकता।
मेरे नहीं नहीं, मैं, मैं जिंदा, देखो मैं फिर कहूं बार बार, मैं अपने आप को कभी जिंदा समझा ही नहीं।
हम्म।
मैं हूं ही बोनस पे। जिसने इतने बम देख लिए अपने सामने उड़ते हुए, इतने बॉडी देख लिए, बच्चे उड़ते हुए देख लिए, जवान उड़ते हुए एलएमजी पकड़ी हुई जो दुश्मन के लिए थी वो टूटती हुई किसी के अंदर घुसते हुए देख ली अपनी आंखों से, वो बचपन में, वो जवानी की उम्र में, उसके लिए क्या है जीवन। मैं, मैं देखो, मैं कई बार पूछते हैं कि, अ, तुम्हें जिंदगी से प्यार नहीं, मैं कहना मुझे मौत से प्यार है। मौत मेरी दोस्त है, आज नहीं तो कल जाना है। तो भगवान के आगे कभी ज़िंदगी की परवाह नहीं करता। ये ज़रूर कहता हूँ, जितना दिन जीवन है इस राष्ट्र के लिए लगा रहूँ और अपने चरणों में लगा के रखना जीवन बोनस है। मैं तो परमात्मा से हमेशा यही प्रेयर करता हूँ, चलने के लायक रखना, देश की जितनी हो सकता है सेवा करूँ। मैं तो दिल्ली में होता ही नहीं, तो पूरे देश में मुझे भगवान अपने चरणों में रखता है। मंदिरों में, गुरुद्वारों में होता हूँ, देश की सेवा में होता हूँ। वो माँ
वो तो कह रहे होंगे मैंने BITTA को डरा दिया फ़ोन करके, अब BITTA तो बात नहीं करेगा।
है कौन?
वो वो लोग कहेंगे जिन्होंने आपको फ़ोन करके डराया है, वो कहेंगे कि जी देखो मैंने तो BITTA को डरा दिया।
तो आपको लगा कि मैं डरा हूँ? मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, इतना कुछ बोलने के बाद भी तो आपको लगा मैं डरा हूँ? किस डर डर चीज क्या है पहले बताओ। जिसने मौत को देख लिया, जिसने बम गोलियाँ देख लिए, उसको डर किस चीज का?
वो मिशन में अपने फेल हो गए पूरी तरीके से वो लोग।
देखो, फेल हुए नहीं हुए, कोशिश तो उनकी जारी रहेगी और जारी रहेगी तो मैं भी कुछ लिख के जाऊँगा कि जब मेरी मौत होगी, अचानक मौत होगी, तो मेरी बॉडी कहाँ जाएगी? बम्बों से मौत होती है, मेरी बॉडी के कितने टुकड़े होंगे? एक जाएगा छत्रपति शिवाजी महाराज के चरणों में, एक जाएगा उनके बच्चों के साहबजादों के चरणों में, एक जाएगा गुजरात की धरती पालीटाना जैन धर्म, जो सबसे बड़े गुरु गोबिंद सिंह महाराज के साहबजादों को, जिनके जैन धर्म के उन तपस्वियों ने 400 करोड़ की उस वक्त जगह दी थी उनका उनका संस्कार करने के लिए, उनके चरणों में लिख के जाऊँगा। पंजाब की धरती पे संस्कार नहीं होगा मेरा ना, मुझे पता है।
क्यों?
वो मेरे मरने के बाद, जब मरने के बाद भी ये गाली देंगे कोई दिक्कत नहीं, पर छत्रपति शिवाजी महाराज ने गुरु गोबिंद सिंह जी की एक ही सोच थी, औरंगजेब जालम का मुकाबला करना, तो वो एक ही सोच है, गुरु गोबिंद सिंह का रूप थे वो। कौन थे? आदिनाथ जी, बच्चों को किया, वही रूप थे, उसी रूप में जाऊँगा। हाँ नहीं, मैं जानता हूँ इनको, खालिस्तानियों को जानता हूँ। ये उस वक्त जब जाऊँगा दुनिया से गाली देंगे, कोई दिक्कत नहीं, पूरा देश मुझे संभालने के लिए बैठा है, मेरी बॉडी को संभालने के लिए बैठा है।
मुट्ठी भर लोगों से क्या फ़र्क पड़ता है BITTA?
नहीं, मुझे क्या फर्क पड़ता है, पूरा पूरी दुनिया में बैठा भारतीय मेरे साथ है। ये थोड़ा मेरी भीड़ के अंदर केजरीवाल जाओ, कोई और लीडर जिंदाबाद, वो जिंदाबाद की मुझे क्या जरूरत है? जब मौत से यारी मैंने जिंदाबाद से क्या लेना है, उसकी ब्लेसिंग है। होती हमें हिंदुस्तानी मत कहेंगे, हम भारत कहेंगे। तुम्हारी ऐसी की तैसी, इस देश का हम नमक खाते हैं, इस देश की मिट्टी में पैदा हुए, हमारे गुरु साहबानों ने कुर्बानी दी, और तुम कौन हो फैसला करने वाले? हो कौन तुम फैसला करने? हिंदुस्तान नहीं हम कहेंगे। हो कौन?
बेटा सर, अब आखिरी हम लोग, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और आज का जो ये आप लोगों, आपको जो ये धमकी मिली थी, इन लोगों को मुझे लगता है जवाब मिल गया है। ये फ़ोन करके या फिर कुछ वैसे बताने की ज़रूरत नहीं है। मुझे लगता है जो हमारी इतनी देर की बातचीत हुई है और BITTA सर ने, BITTA जी ने जिस अंदाज से अपनी बातों को रखा है, शायद उन कॉलर्स को, उन आप ये कहिए अलगाववादियों को समझ में आ गया है कि वो किससे पंगा लेने जा रहे थे। एक आखिरी बस मैं बात कहूँगी, फिर इस इंटरव्यू का हम लोग समापन करते हैं, बहुत समय हो गया। भिंडरा वाले से हम लोग कंपेयर कर रहे थे सब लोग कि मतलब भिंडरा वाला एक नया पंजाब में मतलब आ रहा है, भिंडरा वाला अमृतपाल के शक्ल में पैदा हो रहा है, तैयार हो रहा है। आज देख रहे हैं सर, भागता भागता फिर रहा है, पंजाब में मुंह छुपाता फिर रहा है। क्या कहेंगे इस पे आप?
बुजदिल कायर, सिख कौम का नाम डुबो दिया। अगर तू अपने आप को योद्धा कहता था, अगर तू अपने आप को बहादुर कहता था, तो पुलिस को कहता ले लो। अब कभी रेड़ी में, कभी कपड़े बदलता है, अपनी पोशाक ही बदल डाली, मर जाता उसी पोशाक में। तो जो अमृत छका था चले जाता दुनिया से। पोशाक भी बदल ली, ये भी उतार दिया, पगड़ी भी उतार ली। हम योद्धे हैं, ये योद्धे हैं। एक इसका और था, अ, अ, कोई चेला था, है ना, वो प्रधानमंत्री अपने आप को कहता था, वो भी बड़े खंडे कृपान, अरे मैं ये कर दूं, मैं ये हूं, मैं गुरु गोबिंद सिंह का। पता उसका तब चला जब पुलिस आई, कहना पुलिस आ गई, पुलिस आ गई, मैं घास काटने, मैं फसल काटने आया था, और मुंह पे लाले बगरी।
हाँ।
ये है आपकी जमीर होए, ये हो आपके सरदारा। देखो सरदार, ये देखो सरदार, आप सौ बार कहो गदार, ये है सरदार, हिंदुस्तान का सरदार। लोगों ने बनाया मुझे सरदार, जो बार बार आपके बम गोलियां खाने के बाद भी कहता है आ जाओ, मेरी किडनी ले लो, मेरा लीवर ले लो, मेरी आंखें ले लो, और जीते जी मेरा निकालो, मेरे हाथ भी ना ले, भगवान से पर आओ सरदार बताता हूं सरदार क्या होता है। मैं भी किसी मां का बेटा हूं, मैं भी उन बहादुर माँ बाप का बच्चा हूं। ये है सरदार। ये मैं नहीं कहता मेरे इंजेक्शन लगाओ और मेरी लीवर किडनी और मेरी आंखें काट लो। मैं तो कहता हूं हे भगवान इतनी शक्ति देना, जीते जी निकालो, आओ तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करता हूं। क्यों लोगों का खून पीना चाहते हो आप? मेरे साथ कितने लोगों का खून पी लिया, कितने का पी लोगे? आओ जीते जी मेरा खून पियो ना, और मेरा खून निकालो और पी जाओ। और बताओ।